सभी प्रकार के नाम बनाना सीखिए। Hello guys and dear student, आज की वीडियो में हिंदी के नामों को English में कैसे बनाना है उसके लिए सभी रूल्स बताए गए हैं। चाहे कितना भी सरल नाम हो, चाहे कितना भी कठिन नाम हो, जिस जिस टाइप के नाम आपने सुने होंगे, लिखे होंगे या पढ़े होंगे, हर तरह का नाम इस वीडियो में कवर किया गया है। ये वीडियो देखने के बाद आप हर तरह का नाम बनाना सीख जाएंगे, चाहे कितना भी कठिन हो। तो चलिए सबसे पहले हम ये सीखेंगे कि हिंदी के किस अक्षर से English का कौन सा अक्षर आता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट नाम बनाने के लिए यही है कि हिंदी के कौन से अक्षर से क्या अक्षर आ रहा है। अगर ये हमने सीख लिया तो हम कोई भी नाम बना सकते हैं। चलिए, छोटे आ से ए, बड़े आ से डबल ए, छोटी ई से आई, बड़ी ई से डबल ई या फिर आई। जब बड़ी ई की मात्रा आती है तो हम या तो डबल ई लगाते हैं या फिर आई लगाते हैं। छोटा ऊ, छोटे ऊ से यू, बड़ा ऊ, बड़ा ऊ से डबल ओ या फिर यू। जब बड़े ऊ की मात्रा आती है तो उससे हम या तो डबल ओ लगा सकते हैं या फिर यू लगा सकते हैं। री, री से आर आई, छोटी ए, छोटी ए से ई, बड़ी ए, बड़ी ए से AI, O, O से ओ, औ, औ से AU या फिर OU। जब औ की आवाज़ आती है, औ की मात्रा आती है तो हम उससे AU लगा सकते हैं या फिर OU लगा सकते हैं। अंग, अंग से AN लगाते हैं, अह से AH लगाते हैं। का, का से के, खा से KH, गा से जी, घा से GH, अड़ा, अड़ा से एन, चा से CH, छा से CHH, जा से जे, झा से JH, वा, वा से एन, टा से टी, ठा से TH, डा से डी, ढा से DH, अड़ा से एन, ता से टी, था से TH, दा से डी, धा से DH, ना से एन, पा से पी, फा से एफ, बा से बी, भा से BH, मा से एम, या से बाई, रा से आर, ला से एल, वा से वी या फिर डब्लू, सा से SH।
सा से एस एच, सा से एस। देखिए सा हमारे तीन प्रकार के आते हैं इसमें। जो सबसे पहले सा आते हैं दो, उनसे एस एच आता है, और जो बाद वाला सा है, लास्ट में जो सा है, उससे एस आता है। हा से एच, छा, छा से के एस एच, जो छा होता है उससे के एस एच आता है। त्रा, त्रा से टी आर, ज्ञा से जी वाई, श्रा, श्रा से एस एच आर, श्रा से एस एच आर। चलिए नाम बनाना सीखते हैं। देखिए पहला नाम है हमारा न म न। न म न मतलब नमन। तो देखिए इस नाम में हमारा जो ना, म और ना तीन अक्षर आए हैं इस नाम में, वो तीनों ही अक्षर खाली हैं। और जब भी कोई अक्षर खाली आता है, पहला अक्षर, दूसरा अक्षर, शुरुआत में हमारे कोई भी अक्षर हो चाहे बीच में कोई भी अक्षर हो, जो भी खाली होता है उस पर हम ए लगाते हैं। और लास्ट वाला जो अक्षर होता है अगर वो खाली है, उस पर कोई भी मात्रा नहीं है, कोई भी आ की मात्रा नहीं है, किसी प्रकार की मात्रा नहीं है, तो हम उस पर ए नहीं लगाते हैं अगर लास्ट वाला अक्षर खाली है तो। और शुरुआत वाला अक्षर अगर हम खाली है या बीच वाला अक्षर खाली है तो हम उसमें ए लगाते हैं, बस लास्ट वाला अक्षर छोड़ के। या फिर कोई भी नाम है जिसमें खाली अक्षर है, उसकी आवाज़ अ, अ साउंड की निकल रही है, तो हम उस पर ए लगाते हैं। इस टाइप से भी हम समझ सकते हैं, अगर कोई अक्षर खाली है और उस पर आवाज़ अ की निकल रही है तो हम अ की आवाज़ में ए लगाते हैं। जैसे कि ना, ना, ना से एन और ना पे अ की आवाज़ निकल रही है उससे ए, माँ से एम और माँ, माँ पर जो आवाज़ है वो अ की है, माँ, तो माँ से एम और जो आ की आवाज़ है आ की आवाज़ से ए। और लास्ट में हमारा ना आ रहा है और लास्ट वाले ना पर जो आवाज़ है वो है न। ना की आवाज़ नहीं है, मतलब आ की आवाज़ नहीं निकल रही है लास्ट वाले ना पे। इस नाम पे जो आवाज़ है वो न, न है, न म न, न म न। तो सबसे पहले जो ना है उससे हमने एन बनाया है और वो खाली है, उस पर आ की आवाज़ निकल रही है, इसलिए उससे ए, ए बनाया है। माँ से एम और माँ पे भी जो आवाज़ है वो आ की है, तो उससे भी हमने ए लगाया है। और लास्ट में जो ना है उस पर आ की आवाज़ नहीं है, न म न, लास्ट वाले ना पे आवाज़ है न, ना नहीं है, इसलिए एन बना।
इसी टाइप से ये सभी नाम दिए गए हैं और हमने इसी टाइप से इन सबको बनाया है। बस हमें ध्यान इतना रखना है कि जब कोई नाम आता है और उस नाम में सभी अक्षर खाली हैं, मतलब कोई भी डंडा या मात्रा नहीं है, बिल्कुल खाली हैं, तो शुरुआत का जो अक्षर होता है या बीच वाला जो अक्षर होता है उनमें हम खाली अक्षर पे ए लगा देते हैं और लास्ट वाला जो अक्षर होता है उस पर ए नहीं लगाते। ऐसा इसलिए करते हैं कि शुरुआत में जो अक्षर होते हैं और बीच में जो अक्षर होते हैं उस पर ज़्यादातर आ का आ का साउंड होता है, तो आवाज़ होती है वो आ की होती है, इसलिए हम खाली अक्षर पे भी ए लगा देते हैं। लेकिन लास्ट वाले अक्षर पे आ की आवाज़ नहीं होती, इसलिए ए नहीं लगाते हैं। तो चलिए इन सभी नाम में हम सबसे पहले के तीन नाम समझ लेते हैं। जैसे रमन, रमन में र, रा पे आ का साउंड है, इसलिए आर ए, माँ पर भी आ का साउंड है, माँ, तो हमने एम ए लगाया, लेकिन लास्ट वाला जो ना है वो न, इस पे आ का साउंड नहीं है, इसलिए R A M A N Raman. इसी तरह रजत, रजत में रा से आर ए, जा से जे ए और ता से टी। कनक, तो कनक में का से के ए, ना से एन ए, का से के। सागर, सागर। देखिए जो सागर नाम दिया है इसमें सा पे आ का बड़े आ की आवाज़ है और बड़े आ से ए आता है, जो बड़े आ की आवाज़ आती है, मतलब बड़े आ का जो डंडा आता है उससे हम ए लगाते हैं। तो सा से एस और बड़े आ की जो आवाज़ है उससे ए। गा, गा से जी और गा पे भी आ की आवाज़ है, खाली है गा लेकिन आ की आवाज़ है इसलिए ए लगाया है। र, र, रा पे आ की आवाज़ नहीं है और रा लास्ट में आ रहा है इसलिए सिर्फ आर लगाया है। ये सभी नाम भी इसी टाइप से दिए हुए हैं। काजल, राघव, आरब, पायल, दयाल, पारस, आहान, फवाद, शान। इन सभी नाम में भी बड़े आ की मात्रा है। चलिए इनमें से भी हम सबसे पहले के जो तीन नाम हैं उनको समझ लेते हैं। काजल, काजल में का पर बड़े आ की आवाज़ है, बड़े आ की मात्रा है, का से के आया है और बड़े आ की मात्रा से ए आया है। जा से जे है और जा पे अ की आवाज़ है, छोटे आ की आवाज़ है, इसलिए जा से ए आया है। ला से एल आया है और लास्ट में जो अक्षर खाली आता है उससे उस पर तो ए नहीं लगाते, इसलिए ला से सिर्फ एल आया है।
इसी तरह राघव, राघव में रा पे बड़े आ की आवाज़ है तो रा से आर बनाया है और बड़े आ की मात्रा से ए बनाया है। घ, घा से जी एच आया है और घा पे अ की आवाज़ है इसलिए ए बनाया है। वा, वा से वी आया है और वा लास्ट में इसलिए वी के बाद ए नहीं लगाया है। इसी तरह आरब, आरब में बड़े आ से ए आया है, रा से आर बनाया है और रा पे अ की आवाज़ है, अ की आवाज़ के लिए हमने ए लगाया है और लास्ट में बा से बी आया है। हमें बस इतना ध्यान रखना है, जब भी अ की आवाज़ आती है तो अ की आवाज़ चाहे किसी खाली अक्षर पे भी आए तो हमें ए लगाना है और अ की आवाज़ नहीं आती है तो ए नहीं लगाना। नितिन, ये हमारा नाम है नेक्स्ट टाइप का। नितिन, नितिन में ना पे छोटी की आवाज़ है, ता पे छोटी की आवाज़ है। तो चलिए इसको समझते हैं कैसे बनाया है। ना पर ना से एन आया है और छोटी की आवाज़ से जो छोटी की मात्रा होती है उससे आई आता है तो हमने छोटी ई से आई लगाया है। ता, ता पर भी छोटी की आवाज़ है तो ता से हमने टी बनाया और छोटी की मात्रा से आई बनाया है। लास्ट में ना, लास्ट में ना आया है और लास्ट वाले ना से हमने सिर्फ एन बनाया है क्योंकि लास्ट में जो अक्षर आता है उस पर आ की आवाज़ नहीं होती है, इसलिए हम लास्ट वाले अक्षर पर ए कभी भी नहीं लगाते हैं अगर वो खाली होता है तो। नितिन। इसी टाइप से ये सभी नाम दिए गए हैं, चलिए इनको भी समझ लेते हैं। बिहान, चिराग, रिहान, किरण, सिमर, शिवम, दिशा, निशा, हिना। इन सभी नाम में भी छोटी की मात्रा है। चलिए इनमें से जो सबसे पहले के तीन नाम दिए हैं उनको समझ लेते हैं। बिहान, बिहान में वा पर छोटी की मात्रा है और वा से हमने वी बनाया है और छोटी ई की मात्रा से आई बनाया है। हा से एच बनाया है और हा पे बड़े आ की आवाज़ है, मात्रा है तो हमने बड़े आ की मात्रा से ए बनाया है। लास्ट में ना से एन बनाया है। इसी तरह चिराग, चिराग में चा पर छोटी ई की मात्रा है, चा से सी एच बनाया है और चा पर जो छोटी की मात्रा है उससे आई बनाया है। रा से आर बनाया है और रा पे बड़े आ की मात्रा है उससे ए बनाया है। गा से जी बनाया है।
रेहान, रेहान में भी रा पर छोटी की मात्रा है तो रा से आर बनाया है और रा पर जो छोटी की मात्रा है उससे आई बनाया है। हा से एच बनाया है, हा पे बड़े एक सॉरी बड़े आ की मात्रा है इसलिए हमने बड़े आ की मात्रा से ए बनाया है। और लास्ट में ना आया है और लास्ट में ना से सिर्फ एन बनाया है। इसी तरह से ये सभी नाम बनाए गए हैं। इस प्रकार के नाम बनाने के लिए हमें बस इतना ध्यान रखना है कि जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर छोटी की मात्रा आती है तो छोटी की मात्रा से हमें बस आई बना देना है। चलिए अब नेक्स्ट टाइप के नाम समझते हैं। दीपक, दीपक, दीपक में दा पर बड़ी ई की मात्रा है तो जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर बड़ी ई की मात्रा आती है तो बड़ी ई की मात्रा से हम या तो डबल ई बनाते हैं या फिर आई बनाते हैं। तो जब भी किसी भी नाम पर बड़ी ई की मात्रा होगी तो उससे या तो हमें डबल ई बना देना है या फिर आई बना देना है। दी, दीपक में जो दी दिया है, दा पर जो बड़ी ई की मात्रा है, दा से हमने डी बनाया है और बड़ी की मात्रा से डबल ई बनाया है। पा, पा पर आ की आवाज़ है तो पा से हमने पी बनाया है और आ की आवाज़ के लिए ए बनाया है। लास्ट में का, और लास्ट में जो अक्षर होता है उस पर आ की आवाज़ नहीं होती है, जैसे दी प क, क, का की आवाज़ नहीं है इसलिए का लास्ट में है तो का से सिर्फ के बनाया है। इसी तरह ये सभी नाम दिए गए हैं। इन सभी नाम में बड़ी की मात्रा है। नीरज, समीर, धीरज, सीमा, रीमा, मीरा, कबीर, शीतल, फ़हीम। चलिए इन सभी नाम में भी हम सबसे पहले जो तीन नेम दिए हैं उनको हम समझ लेते हैं। नीरज, नीरज में ना से एन आया है और ना पे जो बड़ी की मात्रा है उससे डबल ई लगाया है। रा से आर बना है और रा पर अ की आवाज़ है इसलिए हमने ए लगाया है। जा से जे लगाया है। समीर, समीर में सा से एस आया है और सा पर अ की आवाज़ है तो अ की आवाज़ के लिए ए लगाया है। माँ से एम आया है और माँ पर बड़ी ई की मात्रा है इसलिए हमने बड़ी की मात्रा से डबल ई लगाया है। रा से आर लगाया है।
धीरज, धीरज में धा से डी एच आया है और धा पे बड़ी की मात्रा है, बड़ी की मात्रा से हमने डबल ई लगाया है। रा से आर आया है और रा पर आ की आवाज़ है इसलिए हमने ए लगाया है। जा, जा से जी लगाया है। इसी तरह हमने ये सभी नाम बनाए हैं। इस टाइप के नाम बनाने के लिए बस हमें बस इतना ध्यान रखना है कि जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर बड़ी की मात्रा आती है तो हमें बड़ी की मात्रा से या तो डबल ई बना देना है या फिर आई बना देना है। बड़ी की मात्रा से डबल ई या फिर आई, डबल अक्षर आता है तो हमें ध्यान रखना है जब भी बड़ी की मात्रा आएगी तो या तो डबल ई बना दीजिए या फिर आई बना दीजिए। इसी टाइप से ये नाम भी दिए गए हैं, बट इन नाम में थोड़ा डिफरेंस है, चलिए वो समझते हैं। रानी, शनि, राखी, आरती, भारती, रागिनी, माही, अवनी, दामिनी। देखिए इन सभी नाम में डिफरेंस बस इतना है कि इन सभी नाम में लास्ट वाले अक्षर पर बड़ी की मात्रा आई है। जैसा कि बताया, बड़ी की मात्रा से या तो डबल ई आता है या फिर आई आता है। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर बड़ी की मात्रा आती है तो उसे हम या तो डबल ई लगा देते हैं या फिर आई लगा देते हैं। लेकिन लास्ट में जब किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर लास्ट में अगर बड़ी की मात्रा आती है तो हमें बड़ी की मात्रा से लास्ट वाले अक्षर पर कभी भी डबल ई नहीं लगाना चाहिए। डबल ई कभी भी नहीं लगाना चाहिए, बल्कि डबल ई की जगह हमें आई लगाना चाहिए, जैसा कि इन सभी नाम में हमने लगाया है। जैसे कि रानी, रानी में रा से आर, आर आया है और बड़े आ की मात्रा से ए आया है, ना से एन आया है और बड़ी की मात्रा से हमने आई लगाया है। इसी तरह शनि, शनि में सा से एस एच आया है और शा पे अ की आवाज़ है इसलिए ए लगाया है, ना से एन आया है और लास्ट में बड़ी की मात्रा इसलिए आई आया है। इसी टाइप से राखी, राखी में रा से आर आया है और रा पे बड़े आ की मात्रा है इसलिए ए आया है। खा से के एच आया है और खा पे बड़ी की मात्रा है जो लास्ट में है इसलिए हमने आई लगाया है। चलिए नेक्स्ट टाइप के नाम समझते हैं। कुमार, कुमार, कुमार में का पे छोटे उ की मात्रा है और जब भी किसी भी नाम में छोटे की मात्रा आती है तो छोटे उ की मात्रा के लिए हम यू लगाते हैं। छोटे उ की मात्रा के लिए यू लगाते हैं।
का, का से के आया है और का पर छोटे ऊ की मात्रा है, छोटे ऊ की मात्रा से यू आया है। माँ, माँ पर माँ से एम आया है और माँ पर बड़े आ की मात्रा है, इसलिए बड़े आ की मात्रा से हमने ए लगाया है। र, र लास्ट में है और लास्ट वाले अक्षर पर आ की आवाज़ नहीं आती, इसलिए रा से सिर्फ आर बनाया है। कुमार। इस टाइप से ये कुछ नेम दिए गए हैं, चलिए इनको भी समझ लेते हैं। सुमित, कुणाल, सुधीर, सुमन, नकुल, खुशी, उदित, उजाला, उमा। इन सभी नाम में भी छोटे ऊ की मात्रा आई है और छोटे ऊ की मात्रा से हम यू बनाते हैं। चलिए इन सभी नाम में जो सबसे पहले जो तीन नाम दिए हैं उनको समझ लेते हैं। सुमित, सुमित में सा से एस आया है, सा पर छोटे ऊ की मात्रा है तो छोटे ऊ की मात्रा से हमने यू बनाया है। माँ से एम आया है और माँ पर छोटी ई की मात्रा है, छोटी की मात्रा से हमने आई बनाया है। ता से टी बनाया है। कुणाल, कुणाल में का से के आया है, का पर छोटी ऊ की मात्रा है और छोटी ऊ की मात्रा से यू आया है। ना से एन आया है और ना पर बड़े आ की मात्रा है, बड़े आ की मात्रा से हमने ए बनाया है। ला से एल आया है। सुधीर, सुधीर में सा से एस आया है और छोटी ऊ की मात्रा से यू आया है। धा, धा से डी एच आया है और धा से धा पर बड़ी ई की मात्रा है, बड़ी ई की मात्रा से हमने डबल ई बनाया है। रा से आर आया है। इस टाइप के नाम बनाने के लिए बस हमें ध्यान रखना है कि जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर छोटे ऊ की मात्रा आती है तो छोटे ऊ की मात्रा से हम यू बनाते हैं। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर छोटे ऊ की मात्रा लगेगी तो उस छोटे ऊ की मात्रा से हमें यू बना देना है। चलिए अब नेक्स्ट टाइप के नाम समझते हैं। पूनम, पूनम, पूनम नाम में पा पर बड़े की मात्रा है और बड़े ऊ की मात्रा से या तो डबल ओ आता है या फिर यू आता है। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर बड़े ऊ की मात्रा आती है तो बड़े ऊ की मात्रा से या तो डबल ओ बनाते हैं या फिर यू लगाते हैं।
तो पूनम में पा पर बड़े ऊ की मात्रा है, इसलिए पा से हमने पी बनाया है और बड़े ऊ की मात्रा से डबल ओ लगाया है। ना से एन आया है और ना पर आ की आवाज़ है, इसलिए आ की आवाज़ के लिए ए लगाया है। माँ पर, सॉरी, माँ से एम बनाया है। तो जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर बड़े ऊ की मात्रा आती है तो बड़े ऊ की मात्रा से या डबल ओ बनाना है या फिर यू बना देना है। इसी टाइप से ये सभी नाम दिए गए हैं। चलिए इनको भी समझ लेते हैं। सूरज, पूरब, नूतन, पूजा, जूली, भूमि, सूफियान, जूही, इन सभी नाम में भी बड़ी ऊ की मात्रा आई है और बड़ी ऊ की मात्रा से या तो डबल ओ बनाते हैं या फिर यू बनाते हैं। तो चलिए इन नाम में भी जो सबसे पहले जो तीन नाम दिए हैं इनको समझ लेते हैं। सूरज, सूरज में सा से एस आया है और सा पर बड़ी ऊ की मात्रा है, बड़ी ऊ की मात्रा से हमने डबल ओ बनाया है। रा से आर आया है, रा से रा पर आ की आवाज़ में ए बनाया है। जा से जे आया है। नेक्स्ट पूरब, पूरब में पा पर बड़ी ऊ की मात्रा है, पा से पी आया है और बड़े ऊ की मात्रा से डबल ओ आया है। रा से आर आया है, रा पर आ की आवाज़ से ए आया है। बा से बी आया है। नेक्स्ट नूतन, नूतन में ना पर बड़े ऊ की मात्रा है, ना से एन आया है और बड़े ऊ की मात्रा से डबल ओ आया है। ता से टी आया है और ता पर आ की आवाज़ से ए आया है, ना से एन आया है। इसी तरह बाकी सभी नाम बनाए गए हैं। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर बड़े ऊ की मात्रा आती है तो बड़े ऊ की मात्रा से या तो हमें डबल ओ बना देना है या फिर यू बना देना है। चलिए नेक्स्ट टाइप के नाम समझते हैं। ये नाम भी, ये सभी जो नाम दिए हैं ये सभी नाम भी बड़े ऊ की मात्रा वाले हैं, लेकिन इन नाम में थोड़ा डिफरेंस है। जैसा कि बताया बड़े ऊ की मात्रा से डबल ओ या फिर यू आता है, बट इन सभी नाम में थोड़ा डिफरेंस है। चलिए वो डिफरेंस समझते हैं। खुशबू, राजू, शालू, बबलू, शानू, हिमांशु, नीतू, रिंकू, शंभू, इन सभी नाम में देखिए बड़े ऊ की मात्रा आई है, लेकिन बड़े ऊ की मात्रा लास्ट वाले अक्षर पर आई है। जब भी किसी भी नाम में लास्ट वाले अक्षर पर अगर बड़े ऊ की मात्रा आती है तो बड़े ऊ की मात्रा से हम डबल ओ नहीं लगाते। अगर लास्ट वाले अक्षर पर बड़े ऊ की मात्रा आती है तो बड़े ऊ की मात्रा से हम डबल ओ नहीं लगाते, बल्कि बड़े सॉरी डबल ओ की जगह यू लगाते हैं। अगर लास्ट वाले अक्षर पर बड़े ऊ की मात्रा है तो हमें डबल ओ की जगह यू लगा देना है। चलिए इन सभी नाम में सबसे पहले जो तीन नाम दिए हैं उनको समझ लेते हैं। खुशबू, खुशबू में खा से के एच आया है और छोटू की मात्रा से यू आया है। सलजम वाले सा से एस एच आया है, बा से बी आया है और बा पर बड़ू की मात्रा से यू आया है। राजू, राजू में रा से आर आया है और रा पर आ की मात्रा से ए आया है। जा, जा से जे आया है और जा पे बड़ू की मात्रा है और बड़ू की मात्रा लास्ट में, इसलिए जा यू आया है। शालू, सा से एस एच आया है और बड़े आ की मात्रा से ए आया है। ला से एल आया है और ला पर बड़ू की मात्रा से यू आया है। ऋषि से आने वाले नाम जैसे ऋषभ, ऋषि, ऋतिक, ऋषित, ऋषिकेश, ऋतुराज, ऋग्विंदर, ऋग्वेद, ऋषिक। इन सभी नाम में री आया है, ऋषि वाला री आया है। और जब भी किसी भी नाम में री आता है तो री से हम आर आई बनाते हैं। तो चलिए इन सभी नाम में हम आगे के जो तीन नाम दिए हैं उनको समझ लेते हैं। बस हमें इसमें इतना समझना है कि ऋषि, ऋषि से आर आई आता है, जो री होता है ऋषि वाला री होता है उससे आर आई आता है। ऋषभ, ऋषभ में री से आर आई आया है, सा से एस एच आया है, सा पर आ की आवाज़ है और आ की आवाज़ के लिए ए आया है, भा से बी एच आया है। नेक्स्ट नाम है ऋषि, ऋषि में री के लिए आर आई आया है, सा से एस एच आया है और सा पर छोटी ई की मात्रा है, छोटी ई की मात्रा के लिए आई आया है। नेक्स्ट नाम है ऋतिक, ऋतिक में री के लिए आर आई आया है, ता से टी आया है, ता पर छोटी ई की मात्रा है, छोटी ई की मात्रा के लिए आई आया है, का से के आया है। इसी टाइप से बाकी के सभी नाम बनाए गए हैं। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर री आता है तो री से हमें हमेशा आर आई बनाना है। चलिए नेक्स्ट टाइप के नाम समझते हैं।
प्रभात, प्रिया, प्रकाश, सम्राट, प्रेम, प्रीति, प्रवीण, प्रदीप, प्रमोद। इन सभी नाम में किसी न किसी अक्षर पर रा आया है और रा जो अक्षर के नीचे निकला हुआ है। इस टाइप के नाम चलिए समझते हैं। देखिए, ये सभी नाम में जो रा नीचे निकला है उस रा से सिर्फ आर आता है। तो चलिए जो सबसे पहले आगे के तीन नाम दिए हैं इनको समझ लेते हैं। प्रभात, देखिए पा से हमने पी बनाया है और पा में जो ये रा नीचे निकला हुआ है उससे सिर्फ आर आया है और पा खाली है और खाली अक्षर पर हम ए लगाते हैं आ की आवाज़ के लिए, तो हमने ए लगाया है। भा से पी एच आया है और वहाँ पर आ की आवाज़ है, बड़े आ की मात्रा है, इससे हमने ए लगाया है। ता से टी लगाया है। नेक्स्ट नेक्स्ट नाम है हमारा प्रिया। प्रिया में पा से पी बनाया है और जो रा निकला हुआ है नीचे उससे हमने आर बनाया है और पा पर छोटी की मात्रा है, छोटी ई की मात्रा से हमने आई बनाया है। या या पर आ, आ का डंडा है, आ की मात्रा है, तो यहाँ से हमने वाई बनाया है और आ की मात्रा के लिए ए बनाया है। नेक्स्ट नाम है हमारा प्रकाश। प्रकाश में पा से पी आया है और पा पर रा निकला है, तो रा से हमने आर बनाया है और पा पर आ की आवाज़ है तो आ की आवाज़ के लिए ए बनाया है। का से के बनाया है और का पर बड़े आ की मात्रा है, बड़े आ की मात्रा के लिए हमने ए लगाया है और सा से एस एच आया है। अक्षर के नीचे निकलने वाले रा को हिंदी में पदेन कहते हैं। चलिए अब इस टाइप के नाम देखते हैं जिसमें रा ऊपर निकला हुआ है। देखिए जो रा ऊपर निकलता है उस रा को हम हिंदी में रेप कहते हैं। रेफ, जो ऊपर रा निकला हुआ होता है उसको हिंदी में रेफ कहते हैं। चलिए रेफ वाले कुछ नाम भी समझ लेते हैं। अर्नव, गर्वित, धर्मेश, अर्पित, उर्मिला, अर्चना, दर्श, पार्थ, पर्व। इन सभी नाम में जो रा है वो हमारा रेफ वाला है और रेफ वाले रा से भी हम सिर्फ आर बनाते हैं, लेकिन किस टाइप से बनाते हैं और कब बनाते हैं ये समझना है। देखिए सबसे पहले हम तीन नाम समझ लेते हैं आगे के। अर्नव, अर्नव में आ से ए बनाया है। इसके बाद हमारा रेफ वाला रा है तो उसे हमें बनाना है ना, ना आया है, ना के ऊपर लगा है रेफ वाला रा, तो ना नहीं आएगा, पहले पहले रेफ वाले रा से आर आएगा।
तो ए सबसे पहले आ से ए, फिर आर, फिर ना से एन, और ना पे आ की आवाज़ है तो आ की आवाज़ से ए, वा से वी. इसी टाइप से गर्वित, गर्वित में गा से जी और गा पे आ की आवाज़ है तो आ की आवाज़ से ए। इसके बाद वा आया है, लेकिन वा पर जो रेफ वाला रा है उससे सबसे पहले हमें आर बनाना है। फिर वा से वी और वा पे छोटी की मात्रा है, छोटी की मात्रा से आई, ता से टी। धर्मेश, धर्मेश में धा से डी एच और धा पर आ की आवाज़ है तो हमने ए लगाया है, माँ से एम, लेकिन सॉरी यहाँ गलत हो गया, धा से डी एच बनाया है और आ से आ की आवाज़ से ए आया है। इसके बाद माँ है, लेकिन माँ पर रेफ वाला रा है तो हमने सबसे पहले आर लगाया है रा से। इसके बाद माँ से एम बनाया है और माँ पर ए की मात्रा है, ए की मात्रा से आई ई बनाया है। सलजम वाले सा से एस एच आया है। इसी टाइप से हमने बाकी के सभी नाम बनाए हैं। जब भी रेफ वाला रा किसी भी अक्षर पर आता है तो सबसे पहले हम आर बनाते हैं, उसके बाद वो अक्षर बनाते हैं जिस पे वो लगा है। चलिए अब इस टाइप के नाम समझते हैं जिसमें रा नीचे घुमा हुआ निकलता है, जैसे कृति, पृथ्वी, सृष्टि, दृष्टि, वृंदा, कृतिका, तृप्ति, नृपेंद्र। इन सभी नाम में इस टाइप का रा आया है। देखिए इस टाइप के रा से हम आर आई बनाते हैं। इस तरह से जो घुमा हुआ रा होता है, किसी भी अक्षर पर नीचे निकला हुआ घुमा हुआ जो रा होता है उससे आर आई बनाते हैं। चलिए सबसे पहले आगे के जो तीन नाम दिए हैं उनको समझ लेते हैं। कृति, कृति में का से के आया है और जो रा है उस रा से हमने आर आई बनाया है। ता से टी आया है और ता पर छोटी की मात्रा आई है, छोटी की मात्रा से हमने आई बनाया है। नेक्स्ट नाम है पृथ्वी। पृथ्वी में पा से पी आया है और रा से आर आई आया है। फिर था आया है और था जो हमारा है वो आधा है, तो आधे था से सिर्फ अक्षर का अक्षर आता है, था से सिर्फ टी एच आया है और ए नहीं आएगा क्योंकि आधे अक्षर में ए नहीं आता है। वहाँ से वी और लास्ट में बड़ी की मात्रा है इसलिए आई। नेक्स्ट नाम है सृष्टि। सृष्टि में सा से एस, रा से आर आई। इसमें आधा सा है, आधे सा से एस एच, टा से टी और टा पे छोटी की मात्रा है, छोटी की मात्रा से आई। इसी टाइप से बाकी के सभी नाम बनाए हैं। जब भी ये नीचे जो रा निकला है और जो घुमा हुआ रा होता है, इस टाइप का जो रा निकलता है, इस रा से आर आई आता है। के श व, केशव। केशव में का पर एक ही मात्रा है, छोटी एक ही मात्रा है और छोटी एक ही मात्रा से ई आता है। और किसी भी नाम में अगर किसी भी अक्षर पर एक ही मात्रा आ रही है, छोटी एक ही मात्रा, तो उस छोटी की मात्रा से हम ई बनाते हैं। के श व, का पर का से हमने के बनाया है और का पे जो एक ही मात्रा है उससे ई बनाया है। सलजम वाले सा से एस एच बनाया है और सा पर आ की आवाज़ है, आ की आवाज़ से हमने ए लगाया है। लास्ट में वा है और वा से वी बनाया है। तो जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर छोटी ए की मात्रा आएगी तो छोटी ए की मात्रा से हमें सिर्फ ई बनाना है। चलिए कुछ और नाम इसके देख लेते हैं। शेखर, रमेश, महेश, दिनेश, नरेश, उमेश, सुरेश, देव, रेखा। इन सभी नाम में छोटी एक ही मात्रा आई है और जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर छोटी एक मात्रा आती है तो छोटी ए की मात्रा से हम ई लगाते हैं। अगर छोटी ए की मात्रा किसी भी अक्षर पर होगी तो उससे हमें ई लगाना है। चलिए इन सभी नाम में जो सबसे आगे के तीन नाम दिए हैं उनको समझ लेते हैं। शेखर, शेखर में सा से एस एच आया है और सा पर छोटी ए की मात्रा आई है, उससे हमने ई बनाया है। खा से के एच आया है, खा पर आ की आवाज़ से ए आया है, रा से आर आया है। नेक्स्ट नाम है रमेश। रमेश में रा से आर आया है और रा पे आ की आवाज़ है, आ की आवाज़ से ए आया है। माँ से एम आया है और माँ पर ए की आवाज़ है, ए की आवाज़ से ई आया है।
सा से एस एच आया है। नेक्स्ट नाम है महेश। महेश में माँ से एम आया है और आ की आवाज़ से ए आया है। हा से एच आया है, हा पे छोटी ए की मात्रा है, छोटी ए की मात्रा से ई आया है। सा से एस एच आया है। इसी टाइप से बाकी के सभी नाम बनाए हैं। बस हमें इतना ध्यान रखना है, जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर एक ही मात्रा आती है तो एक ही मात्रा से ई बनाना है। व भ व, वैभव। वैभव में वा वा पर दो मात्राएं हैं और ये दो मात्राएं हमारी बड़ी ए की होती हैं, बड़ी ए से दो मात्राएं आती हैं। व भ व। वा से वी आया है और जो दो मात्राएं बड़ी ए के जो दो मात्राएं हैं उससे ए आई आया है। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर ये बड़ी ए की जो मात्राएं हैं, ये तो दो मात्राएं आती हैं, उससे हम ए आई लगाते हैं। तो वा से वी आया है और इन दो मात्राओं से ए आई आया है। बा से बी एच आया है, भा पर आ की आवाज़ से ए आया है और वा से वी आया है। वह भव। चलिए इसी टाइप के कुछ नाम और देख लेते हैं। फैसल, भैरव, उमैर, वैशाली, रैदास, फैज़ान, नैना, शेफ, फैज़। इन सभी नाम में बड़ी ए की मात्रा आई है और बड़ी ए की मात्रा जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर आती है तो बड़ी ए की मात्रा से हम ए आई लगाते हैं। ये जो दो मात्राएं हैं इससे ए आई लगाते हैं। तो चलिए इन सभी नाम में आगे के जो तीन नाम दिए हैं उनको समझ लेते हैं। फैसल, फैसल में फा से एफ आया है और फा पर बड़ी ए की मात्रा है, उससे ए आई आया है। सा से एस आया है, सा पर आ की आवाज़ से ए आया है, ला से एल आया है। नेक्स्ट नाम है भैरव। भैरव में भा से बी एच आया है और जो बड़ी एक ए की आवाज़ है उससे ए आई आया है। रा से आर आया है, रा पर आ की आवाज़ से ए आया है, वा से वी आया है। नेक्स्ट नाम है उमैर। उमैर में छोटे ऊ से यू आया है, माँ से एम आया है और माँ पर बड़ी ए की आवाज़ है, बड़ी ए की मात्रा से ए आई आया है और रा से आर आया है।
इसी टाइप से बाकी के सभी नाम बनाए हैं। तो जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर बड़ी ए की मात्रा आती है, अगर ये जो दो मात्रा आती हैं बड़ी ए की मात्रा आती है, तो हमें बड़ी ए की मात्रा से ए आई बनाना है। चलिए अब नेक्स्ट रूल देखते हैं, नेक्स्ट टाइप के नाम बनाना सीखते हैं। गोपाल, गोपाल, गोपाल में गा पे जो मात्रा है वो ओ की है, ओ की मात्रा से ओ आता है। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर ओ की मात्रा आती है तो ओ की मात्रा से हमेशा ही ओ आता है। जैसे गोपाल, गोपाल में जो गा पे ओ की मात्रा है तो गा से हमने जी बनाया है, जो ओ की मात्रा है ओ की मात्रा से ओ आया है। पा, पा से पी आया है और पा पे बड़ी आ की मात्रा है और बड़े आ की मात्रा से ए आया है। ला से एल आया है। चलिए ओ की मात्रा वाले कुछ नाम और समझ लेते हैं। कोमल, रोहन, शोभित, रोहित, सोनम, रोचक, आलोक, मोहित, मोहन। इन सभी नाम में किसी न किसी अक्षर पर ओ की मात्रा आई है और जब भी किसी भी नाम पर किसी भी अक्षर पर अगर ओ की मात्रा आती है तो ओ की मात्रा से हमें हमेशा ही ओ बनाना है। चलिए इन सभी नाम में जो आगे के तीन नाम दिए हैं उनको हम समझ लेते हैं। कोमल, कोमल में का से के आया है और का पे जो ओ की मात्रा है उस ओ की मात्रा से ओ आया है। माँ से एम आया है और माँ पर आ की आवाज़ से ए आया है। ला से एल आया है। नेक्स्ट नाम है रोहन। रोहन में रा से आर आया है और रा पर जो ओ की मात्रा है ओ की मात्रा से ओ आया है। हा से एच आया है, हा पर आ की आवाज़ से ए आया है। ना से एन आया है। नेक्स्ट नाम है शोभित। शोभित में सा से एस एच आया है, सा पर ओ की मात्रा है, ओ की मात्रा से ओ आया है। भा, भा से बी एच आया है और भा पर छोटी ई की मात्रा है और छोटी की मात्रा से आई आया है। ता से टी आया है।
इसी टाइप से बाकी के सभी नाम बनाए हुए हैं। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर ओ की मात्रा आती है तो ओ की मात्रा से हमें हमेशा ही ओ बनाना है, ओ की मात्रा से ओ बनाना है। चलिए अब नेक्स्ट टाइप के नाम सीखते हैं। गौतम, गौतम। गौतम में गा पर जो मात्रा है वो बड़ी ओ की है, जिसको हम औ करके पढ़ते हैं। और इस औ की मात्रा से दो मात्राएं आती हैं जो डंडे के ऊपर होती हैं। इस औ की मात्रा से AU आता है और सॉरी औ की मात्रा से AU भी लगा सकते हैं हम और OU भी लगा सकते हैं। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर बड़े ओ की मात्रा आती है, जिसको हम औ करके पढ़ते हैं, अगर इस टाइप से अगर मात्रा है तो हमें उससे या तो AU लगा सकते हैं या फिर OU भी लगा सकते हैं। जैसे गौ त म, इसमें गा से जी आया है और जो औ की मात्रा है उससे AU आया है, ता से टी आया है और ता पे आ की आवाज़ से ए आया है, मा से एम आया है। इसी टाइप से ये नाम दिए गए हैं गौरव, सौरभ, कौशल, रौनक, गौरी, मौसम। इन सभी नाम में बड़े ओ की मात्रा है और बड़े ओ की मात्रा से या तो AU लगा सकते हैं या फिर OU लगा सकते हैं। जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर औ की मात्रा आती है तो औ की मात्रा से या तो AU बना देना है या फिर OU बना देना है। चलिए आगे के तीन नाम समझते हैं। गौरव, गौरव में गा से जी आया है और औ की मात्रा है, औ की मात्रा से AU आया है। रा से आर आया है और रा पर आ की आवाज़ आवाज़ है तो रा से आर आया है और आ की आवाज़ से ए आया है, वा से वी आया है। नेक्स्ट नाम है सौरभ। सौरभ में सा से एस आया है और औ की मात्रा से AU आया है। रा से आर आया है और आ की आवाज़ से ए आया है। भा से बी एच आया है। नेक्स्ट नाम है कौशल। कौशल में का से के आया है और औ की मात्रा से AU आया है। शा से एस एच आया है और शा पे आ की आवाज़ से ए आया है। ला से एल आया है।
इसी टाइप से बाकी के नाम बनाए गए हैं। तो जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर औ की मात्रा आती है तो हमें ध्यान रखना है कि औ की मात्रा से या तो AU बनाते हैं या फिर OU बनाते हैं। ज़्यादातर तो हम औ की मात्रा से AU ही देखेंगे। ज़्यादातर इस टाइप के जो नाम आएंगे उनमें औ की मात्रा से ज़्यादातर AU ही लगाते हैं, लेकिन अगर OU लगा दें तब भी हमारा नाम गलत नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट टाइप के नाम बनाना सीखते हैं। कंचन। कंचन में का पर जो अंक की आवाज़ है, अंक की मात्रा है, उससे एन आता है। कंचन। का से के आया है और जो अंक की आवाज़ है, नहीं का से के आया है और का पर आ की आवाज़ है तो हमने ए लगाया है, और जो अंक की आवाज़ है, अंक की जो बिंदी है, उससे सिर्फ एन लगाया है। चा से CH आया है और चा पर जो आ की आवाज़ है, आ की आवाज़ से ए आया है, ना से एन आया है। तो जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर अंक की बिंदी, ये अंक की आवाज़ जब आती है, अंक की बिंदी आती है, तो उससे सिर्फ हम एन लगाते हैं। चलिए इसके इस टाइप के कुछ नाम और देख लेते हैं, जैसे पंकज, संगीता, संकेत, अंगद, अंशुल, अंशिका, गंगा, वंश, अंश। इन सभी नाम में अंक की मात्रा आई है। चलिए सबसे पहले के आगे के जो तीन नाम दिए हैं उनको समझ लेते हैं। पंकज। पंकज में पा से पी आया है और पा पे आ की आवाज़ है तो आ की आवाज़ से ए बनाया है और अंक की बिंदी है उससे सिर्फ एन बनाया है। का से के आया है, का पे आ की आवाज़ से ए आया है, जा से जे आया है। नेक्स्ट नाम है संगीता। संगीता में सा से एस आया है और सा पर आ की आवाज़ से ए आया है और जो अंक की आवाज़ है, अंक की मात्रा से एन आया है। गा से जी आया है और गा पे बड़ी की मात्रा से डबल ई आया है। ता से टी आया है और ता पे बड़े आ की मात्रा है इसलिए ए आया है। नेक्स्ट नाम है संकेत। संकेत में सा से एस आया है, सा पे आ की आवाज़ से ए आया है और अंक की बिंदी से एन आया है। का से के आया है और का पर जो ए की मात्रा है उससे ई आया है। ता से टी आया है।
तो जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर अगर अंक की बिंदी आती है, अंक की मात्रा आती है, तो हमें उससे सिर्फ एन बनाना है। और ज़्यादातर ये जो अंक की बिंदी आती है वो खाली अक्षर पर आती है। तो जो खाली अक्षर होता है हमारा, तो खाली अक्षर पे हम ज़्यादातर शुरू में या बीच में आता है तो उससे हम खाली अक्षर पर ए लगा देते हैं, क्योंकि उस पर शुरू में या बीच में आ की आवाज़ होती है। तो आ की आवाज़ से हम ए बनाते हैं और जो अंक की बिंदी होती है उससे एन बनाते हैं। तो जब भी किसी भी नाम में अंक की बिंदी आती है तो वो खाली अक्षर पे ज़्यादातर आती है, इसलिए वो वहाँ पर ए एन आता है। कह सकते हैं हम कि ए एन लगाते हैं या हम कह सकते हैं कि सिर्फ एन लगाते हैं। चंद्र बिंदु वाले नाम, चलिए कुछ नाम समझ लेते हैं जिन पर चंद्र बिंदु आता है। जैसे चांदनी, आंचल, शामली, गांधी, रांची, झांसी, शाहजहां, जहांगीर। देखिए इन सभी नाम में किसी न किसी अक्षर पर चंद्रबिंदु आया है और जब चंद्रबिंदु किसी भी अक्षर पर आता है तो चंद्रबिंदु से हम ए एन लगाते हैं। चंद्रबिंदु किसी भी अक्षर पर आता है, चंद्रबिंदु से हम ए एन लगाते हैं। जैसे चांदनी, चांदनी में चा से सी एच आया है और चंद्रबिंदु से ए एन आया है। दा से डी आया है, ना से एन आया है और लास्ट में बड़ी की मात्रा से आई आया है। नेक्स्ट नाम है आंचल। देखिए आंचल में आ से ए आएगा और चंद्रबिंदु है उससे भी ए एन आएगा। तो हम जब भी किसी भी नाम में शुरू में कभी भी डबल ए नहीं आता है, नाम में शुरू में कभी भी डबल ए नहीं आता है, इसलिए यहाँ पर हम केवल सिर्फ एक ए लगाएंगे, इसलिए औ से सीधा सीधा हम ए एन लगा देंगे। तो चंद्रबिंदु से ए एन आया है या मान लीजिए आ से ए आया है, यहाँ चंद्रबिंदु से भी एक ए एन आएगा और आ से भी ए आएगा। तो शुरुआत में हम डबल ए नहीं लगाते, इसलिए सिंगल ए रखा है हमने। तो कैसा भी मान लीजिए, आ से ए मान लीजिए और चंद्रबिंदु से एन मान लीजिए, चाहे चंद्रबिंदु से ए एन मान लीजिए। चा से सी एच आया है और चा पर आ की आवाज़ से ए आया है, ला से एल आया है।
नेक्स्ट नाम है सांबली। सांबली में सा से एस आया है और चंद्र बिंदु से ए एन आया है। वा से वी आया है और वा पर आ की आवाज़ है, इसलिए ए आया है। ला से एल आया है, ला पर बड़ी की मात्रा है और बड़ी की मात्रा लास्ट में आती है तो हम आई लगाते हैं। इसी टाइप से बाकी के सभी नाम बनाए हैं। चलिए नेक्स्ट टाइप के नाम देखते हैं। सिद्धार्थ, सिद्धांत, रिद्धिमा, सिद्धि, रिद्धि, श्रद्धा, बुद्ध। इन सभी नाम में दा पर आधा धा आया है। इस टाइप से जब नाम आते हैं तो थोड़ा हम कंफ्यूज हो जाते हैं और हमें समझ में नहीं आता इसको कैसे बनाना है। जो दा पे धा है, इस टाइप के नाम थोड़ा डिफ़िकल्ट लगते हैं हमें। तो चलिए इस टाइप के नाम भी हम समझते हैं कैसे बनाना है। देखिए दा पर जो धा आता है, जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर इस टाइप का अक्षर आए, दा आए और दा पर आधा धा आए, तो हमें कुछ नहीं, बस इस टाइप से हमें डबल डी एच बनाना है। जब भी दा पे धा लगा हो तो हमें सीधा सीधा इस अक्षर से डबल डी एच बना देना है। चलिए आगे के तीन नाम समझ लेते हैं। सिद्धार्थ। सिद्धार्थ में सा से एस आया है और सा पर जो छोटी की मात्रा है उससे आई आया है। दा पे जो धा है उससे डबल डी एच आया है और इस पे आ की मात्रा है तो हमने ए लगाया है। इसके बाद रेफ वाला रा है था, था पे, तो सबसे पहले रेफ वाले रा से आर बनाया है और था से टी एच बनाया है। नेक्स्ट नाम है सिद्धांत। सिद्धांत में सा से एस आया है और सा पे छोटी की मात्रा से आई आया है। दा से दा पे जो आधा धा है उससे डबल डी एच आया है और बड़े आ की मात्रा से ए आया है और इस पे अंकी बिंदी है तो हमने एन लगाया है और ता से टी आया है। नेक्स्ट नाम है रिद्धिमा। रिद्धिमा में रा से आर आया है, छोटी की मात्रा से आई आया है। दा पे जो धा है उससे डबल डी एच आया है और जो छोटी की मात्रा है उससे आई आया है। माँ से एम आया है और माँ पे बड़े आ की मात्रा है उससे ए आया है। इसी टाइप से बाकी की सभी नाम बनाए हैं। तो जब भी किसी भी नाम में किसी भी अक्षर पर, मतलब जो भी दा आता है, दा पे अगर आधा धा आता है तो हमें उस दा और धा से सीधा सीधा डबल डी एच बना देना है।
चलिए अब ये नाम भी समझ लेते हैं। फरमान, सलमान, अरमान, अनमोल, अवनीश, बलराम, ओमकार, रजनीश, शिवराज। देखिए ये सब नाम चार अक्षर वाले हैं और चार अक्षर वाले नाम में चार अक्षर वाले नाम में हम जब ये चार अक्षर वाले नाम होते हैं तो हम इनको जब पढ़ते हैं या बोलते हैं तो इनमें जो दूसरा अक्षर होता है हमारा वहाँ हम स्टॉप करते हैं। मतलब जो दूसरा अक्षर होता है चार अक्षर वाले नाम में जो दूसरा अक्षर होता है वहाँ पर जो खाली अक्षर होता है तो वहाँ पर जो आवाज़ निकलती है वो आ की आवाज़ नहीं निकलती है। चार अक्षर वाले नाम में जो दूसरे अक्षर पर जो आवाज़ निकलती है वहाँ पर खाली अक्षर में तो वो आवाज़ आ की नहीं होती है। जैसे हम पढ़ते हैं, चलिए पढ़ते हैं तो समझते हैं। जैसे फ र र रा नहीं आ रहा है, र आ रहा है, फ र। इसी तरह सलमान में स ल स ल, ला नहीं आ रहा है, ल आ रहा है। इसी तरह अ र र, रा नहीं आ रहा है, र आ रहा है। तो इसी तरह सभी नाम में अ न न, ना नहीं आ रहा है, न आ रहा है। अब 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 नहीं आ रहा है, अब आ रहा है, अब नीस। इसी तरह ब ल ल, ला नहीं आ रहा है, ल आ रहा है। इसी टाइप से ये सभी नाम हैं। जबकि चार अक्षर वाले नाम में दूसरा अक्षर होता है उसमें आ की आवाज़ नहीं आती है, इसलिए हम जो चार अक्षर वाले नाम जब बनाते हैं तो दूसरे अक्षर पर ए नहीं लगाते हैं। जैसे आगे के तीन नाम समझते हैं। चलिए, फरमान। फरमान में फा से एफ आया है और फा पे आ की आवाज़ है, फ, तो हमने ए लगाया है। रा, रा पे रा से आर लगाया है, लेकिन रा पे आ की सॉरी रा आ की आवाज़ नहीं आ रही है, र की आवाज़ आ रही है, अ की आवाज़ आ रही है, आ की आवाज़ नहीं आ रही है, तो रा पे हमने ए नहीं लगाया है। माँ से एम लगाया है और माँ पे आ की मात्रा है तो हमने ए लगाया है, ना से एन लगाया है। इसी तरह सलमान में स ल ल ल नहीं है, ल है, तो सा से एस बनाया है और सा पे आ की आवाज़ से ए लगाया है, ला से एल लगाया है और ला पे आ की आवाज़ नहीं है इसलिए ए नहीं लगाया है। माँ से एम लगाया है और माँ पे बड़े आ की मात्रा है इसलिए ए लगाया है, ना से एन लगाया है। नेक्स्ट नाम है हमारा अरमान। अरमान में आ से ए लगाया है, रा से आर लगाया है और माँ से एम लगाया है और माँ पे बड़े आ की मात्रा है और बड़े आ की मात्रा से ए लगाया है, ना से एन लगाया है।
तो जब भी ये चार अक्षर वाले नाम, और ज़रूरी नहीं है कि चार अक्षर वाले नाम ही हों, और भी नाम होते हैं यहाँ पर तीन अक्षर वाले भी हो सकते हैं, जिनमें मतलब खाली अक्षर होते हैं और आवाज़ आ की नहीं निकलती है तो उस अक्षर पे हमें ए नहीं लगाना है। खाली अक्षर हम देखते हैं, खाली अक्षर होता है तो उस पर ए लगा देते हैं शुरू में, बीच में, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी अक्षर पे आ की आवाज़ नहीं निकलती है तो हमें उस पर ए नहीं लगाना है। चलिए नेक्स्ट टाइप के नाम समझ लेते हैं। देखिए जैसे राजेंद्र, जितेंद्र, महेंद्र, सुरेंद्र, सत्येंद्र, उपेंद्र, नरेंद्र, भूपेंद्र, रघुवेंद्र। इन नाम में बस इतना है कि लास्ट में जो द आ रहा है, जैसे कि बताया लास्ट में जो अक्षर आता है वो अगर खाली आता है तो उस पर ए नहीं लगता है, लेकिन इन सभी नाम में लास्ट में अक्षर खाली है फिर भी ए लगा है। तो वो इसलिए होता है कि जब लास्ट वाले अक्षर पे अगर रा निकलता है, नीचे निकलता है या फिर ऊपर निकलता है, चाहे पदेन वाला रा नीचे निकलता है चाहे रेफ वाला रा ऊपर लगता है, तो, तो रा जो ऊपर निकलता है या फिर नीचे निकलता है वो आधा रा होता है। और अगर लास्ट वाले अक्षर पर इस टाइप से आता है तो हमें लास्ट वाले अक्षर पर अगर वो खाली है तब भी ए लगाना है। अगर लास्ट वाले अक्षर पर रा चाहे पदीन वाला हो नीचे निकल रहा हो, चाहे रेफ वाला रा ऊपर निकल रहा हो, और लास्ट वाला अक्षर अगर खाली है उस पर बड़े आ की मात्रा नहीं है, तब भी हमें खा लास्ट वाले अक्षर अगर खाली है तब भी हमें ए लगाना है, जैसा कि इन सभी नाम में लगाया हुआ है। राजेंद्र में जितेंद्र, महेंद्र, सुरेंद्र, सत्येंद्र, उपेंद्र, नरेंद्र, भूपेंद्र, रघुवेंद्र, सभी में लास्ट में जो दा है और दा पे रा निकला है, खाली है, लेकिन फिर भी लास्ट में हमने ए लगाया है। इस टाइप से नाम आते हैं, खाली अक्षर होने पर भी हम ए लगा देते हैं। चलिए नेक्स्ट टाइप के नाम समझते हैं। श्रेया, श्रुति, श्रेष्ठ, इन सभी नाम में श्रश्रमिक आया है और श्रश्रमिक से English के तीन अक्षर आते हैं एस एच आर। तो जब भी हम श्रश्रमिक वाले नाम बनाते हैं तो हम थोड़ा अटक जाते हैं क्योंकि हम भूल जाते हैं ज़्यादातर कि श्रश्रमिक से क्या आता है, तो हमेशा ध्यान रखना है श्रश्रमिक से एस एच आर आता है। चलिए नेक्स्ट टाइप के नाम समझते हैं। प्रतीक्षा, क्षेमेंद्र, क्षमा, इन सभी नाम में भी जो छ छत्री आया है, छ छत्री से के एस एच आता है। और छ छत्री से भी हम भूल जाते हैं क्योंकि छ छत्री से भी के एस एच तीन अक्षर आते हैं, इसलिए तो हमेशा ध्यान रखना है कि छ छत्री से के एस एच आता है। जब भी किसी नाम में छ छत्री आए तो छ छत्री से के एस एच बनाना है।